हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ til ke laddu की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तिल शरीर को ताकत तो देते ही हैं, साथ ही शरीर को गर्म भी रखते हैं, इसलिए ख़ास तौर पर ये लड्डू जो है सर्दियों के मौसम में ही बनाए जाते हैं। इसे बनाना इतना आसान और सिंपल है कि आप एक बार जब घर पर बना लेंगे तो बाहर से कभी नहीं लेकर आएंगे। तो चलिए बिना देर किए हम अपने til ke laddu की रेसिपी शुरू करते हैं। til ke laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सफ़ेद वाले 100 ग्राम तिल लिए हैं और 100 ग्राम ही गुड़ है। इस गुड़ को मैंने पहले से ही क्रश करके रख लिया है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा घी लिया है और थोड़ा सा पानी चाहिएगा। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें ये तिल डालकर हमें इन्हें रोस्ट करना है। इनको हमें ड्राई रोस्ट ही करना है, मतलब इसमें नीचे घी तेल वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ तिल ही डालकर हमें इनको थोड़ा सा भून लेना है। जब हम तिल को रोस्ट करते हैं तो ये बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं, ये ज़्यादा टाइम नहीं लेते। अगर हमने इनको थोड़ी हाई फ्लेम पे रोस्ट कर लिया ना तो क्या होगा कि ये थोड़े कड़वे होने के चांसेस होते हैं, मतलब कहीं कहीं से ज़्यादा रोस्ट होने की वजह से खाने में थोड़ा कड़वा स्वाद देते हैं। इसलिए हमें लगातार चलाते हुए इन्हें लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। और दूसरा, जब ये रोस्ट होने लगेंगे तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा। एक तो इनमें से चटकने की आवाज़ आने लग जाती है और थोड़े से ये फूल भी जाते हैं। जब आप थोड़े से तिल को हाथ में लेकर इस तरह से तोड़ेंगे तो ये अच्छे से टूट जाएंगे और इसका पाउडर बन जाएगा। देखिए, इसका मतलब ये प्रॉपरली रोस्ट हो गए हैं। बस हमें इनको इतना ही रोस्ट करना है, इससे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी पैन को अभी एक कपड़े से साफ़ कर लेंगे और इसमें एक टीस्पून घी डाल देंगे। इसके साथ ही हमने जो गुड़ को क्रश करके रखा था वो डाल देंगे। गुड़ को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगी कि आप भी गुड़ को ग्रेट करके या छोटे-छोटे क्रश करके ही डालें। इससे क्या होता है ना कि एक तो गुड़ को मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और गुड़ इवनली कुक होता है। मतलब अगर गुड़ में जो मोटे पीसेज होंगे तो वो मेल्ट होने में टाइम लेंगे और जब तक बारीक गुड़ की चाशनी बन जाएगी। और इसे हमें लगातार चलाते हुए ही चाशनी बनाना है। इसे लो फ्लेम पे पकते हुए करीब 2-3 मिनट के आसपास हो गए हैं। ये देखिए गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया और उसकी चाशनी बन गई है। और देखो यहाँ पे इस तरह से झाग भी आ गए हैं। ये हमारी चाशनी की परफेक्ट स्टेज है। लेकिन अगर फिर भी अपने को समझ में नहीं आए कि भाई अभी हुआ है या नहीं, तो हमें क्या करना है, एक बाउल में पानी लेंगे और उसमें थोड़ा सा हम इस तरह से चाशनी को डाल के देखेंगे। अगर ये इसमें नीचे जाकर बैठ जाती है, मतलब पानी में घुल नहीं रही है, तो इसका मतलब चाशनी तैयार है। और जब हम इसको इस तरह से हाथ में उठाकर और इसको ऐसे देखेंगे तो एक सॉफ्ट बॉल जैसी बन जानी चाहिए। देखिए इस तरह से एक सॉफ्ट बॉल बननी चाहिए, इसका मतलब हमारी चाशनी परफेक्ट है। अभी गैस को बंद कर देना है और जो तिल है हमारे उसको इसमें मिक्स कर देंगे। इसे हमें लगातार चलाते हुए ही मिक्स करना है, क्योंकि एक तो पैन बहुत गर्म है अभी हमारा और गुड़ भी बहुत गर्म है, इसलिए इसको लगातार चलाते हुए फटाफट फटाफट मिक्स करना है। ये प्रोसेस हमें थोड़ा जल्दी जल्दी करना है जिससे गुड़ और तिल प्रॉपरली मिक्स हो जाएं।
देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया एकदम और हमने जो गैस है वो बंद कर रखी है। अभी इस टाइम पे गैस हमारी बंद है, लेकिन पैन बहुत गर्म है इसलिए इसको लगातार चलाते ही रहना है। मतलब एक दो मिनट तक जब तक थोड़ा हल्का ये ठंडा ना हो जाए तब तक हमें चलाते रहना है। इसको हमें बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने देना है। मतलब ये जो लड्डू है ये गरम-गरम में ही बनाने हैं, वरना ये फिर बाद में अपनी शेप नहीं पकड़ेंगे। देखिए अभी भी ये बहुत गर्म है, अगर आप इसको इस तरह से हाथ लगा के देखेंगे तो भी इसको हाथ लगाना भी बड़ा मुश्किल है। तो इसके लिए अभी पहले हम हाथ पर थोड़ा सा अपने घी लगा लेंगे। देखो जब हम इसको हाथ से उठाने की कोशिश कर रहे हैं तो ये बहुत गर्म है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताती हूँ कि आप एक स्पून ले लीजिए और उससे इस तरह से एक गोल मतलब थोड़ी शेप देते जाइए। इससे क्या होगा, एक तो आपको आसानी रहेगी, ये सारे अलग हो जाएंगे और जो शेप है, जो लड्डू है वो भी बराबर बनेंगे, एक ही साइज़ के बनेंगे। इस तरह से आपका काम भी जल्दी हो जाएगा और आपके हाथ भी नहीं जलेंगे। और हो सके तो घर में अगर कोई और है तो आप उन, उनकी भी हेल्प ले सकते हैं, जिससे लड्डू फटाफट बन जाएंगे। देखिए जब हम इनको इस तरह से स्पून से अलग कर रहे हैं तो एक थोड़ी सी शेप भी ले रहे हैं अपनी। हम इनको मतलब इनको स्पून से थोड़ी सी कोशिश करें कि थोड़ी सी शेप दे दें इनको। अभी हाथ पे थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और उसके बाद में इस तरह से लड्डू उठाकर इसके फटाफट हमें लड्डू बनाने हैं। ये थोड़े गर्म है इसलिए इनको बनाने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए आप दोनों हाथों में इस तरह से करके लड्डू बना सकते हैं। इससे क्या होगा, ये लड्डू ठंडे होते जाएंगे थोड़े और ये शेप पकड़ते जाएंगे अपनी, और ये बनाने में आसानी रहेगी। और फिर इसको हाथ में इस तरह से करके भी कर लेंगे, जिससे क्या होगा, ऊपर की जो इसकी लेयर है वो थोड़ी ठंडी हो जाएगी और फिर आसानी से बन जाएंगे। बस हमें एक ही चीज़ का ध्यान देना है कि ये लड्डू जो है वो हमें फटाफट बनाने हैं, गरम-गरम में बनाने हैं, वरना बाद में हम थोड़ा देर कर देंगे, मतलब ठंडा होने के बाद बनाएंगे तो इन पर क्रैक आ जाएंगे। इसी तरह से हम एक और लड्डू बनाएंगे। देखिए अगर हाथ में गर्म लग रहा है तो फिर से पानी लगा के और फिर बना लेंगे। देखिए हमने इसके अंदर घी डाला है, उससे क्या होता है, घी डालने से जो लड्डू है बहुत सॉफ्ट बनते हैं और उनके ऊपर एक बहुत अच्छी सी शाइन आ जाती है, चमक आ जाती है। और जब हम पानी का हाथ लगा के इस तरह से लड्डू बनाते हैं तो लड्डू बनाने में बहुत आसानी होती है। देखिए जब हम इस तरह से लड्डू को हाथ में घुमाते हैं तो ये थोड़े ठंडे हो जाते हैं, वरना गर्म लड्डू को हम ऐसे ही जब प्लेट में रख देंगे तो ये अपनी शेप नहीं पकड़ेंगे और प्लेट में रखने के थोड़ी देर बाद ये फ्लैट हो जाएंगे, गोल नहीं रहेंगे। इसी तरह से हम अपने सारे लड्डू फटाफट बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए हमने अपने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। देखिए कितने बढ़िया बने हैं, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। इसमें जो एक चम्मच घी डाला है उसकी वजह से सॉफ्ट तो है ही, साथ ही देखो इसको देखने में कितनी अच्छी शाइन आ रही है, इनके ऊपर कितनी अच्छी चमक है। देखिए है ना इन लड्डुओं को बनाना कितना आसान। बस हमें इतना ध्यान रखना है कि जितने हम तिल लें उतना ही हमें गुड़ लेना है और गुड़ को हमें क्रश करके लेना है। कई लोग काले Til ke laddu भी बनाते हैं, तो इसी रेसिपी से आप जो सफ़ेद तिल लिया हमने उसकी जगह काले तिल लेकर या मुरमुरे लेकर सेम ऐसे ही लड्डू बना सकते हैं। तो आप भी अपने घर पर Til ke laddu बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अब तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें, जिससे हम फ्यूचर में जब भी इस तरह की आसान और टेस्टी रेसिपी की वीडियो लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। Thank you.